Example 40 को देखो भाई, Point Charge की वज़े से Intensity of Electric Field को पर एक बहेतर कोशन है, बहेतर इस कोशन में आपसे कह रहा है, Two Point Charges, एक है Q1 जिसकी Value 0.2 कुलाम है साथ में एक दूसरा चार्ज है Q2 जिसकी Value है पिलस के 0.4 कुलाम आर प्लेज 0.1 मीटर अपार्ट, एक दूसरे से 0.1 मीटर की डिस्टेंस पर है Calculate the electric field at, electric field बताना है, तो ठीक है electric field बता देंगे पहला situation दे रखा है, the midpoint between the charges, दोनों charges के बिलकुल बीचों बीच में आपको Intensity of electric field बतानी है, तो मैं ए पार्ट ले लेता हूँ, solution में ठीक है, solution करते हैं इसको, हमसे कह रहा है कि midpoint पर बताओ, तो पहला इसका orientation बना लेते हैं, दो charge है, एक charge है आपके पास Q1, जिसकी value आपको दे रखिए 0.2 micro, oh sorry, micro तो यहाँ पर हैने, सीधे कुलाम, और दूसरा charge आपको दिया हुआ है, जिसकी value है 0.4 कुलाम, ठीक है, यह है, हमसे कह रहा है, यह दोनों charge जो है, वो एक दूसरे से, कितने distance पर रखे हुए है, 0.1 meter के distance पर रखे हुए है, कुछ इस तरह से, हमसे कह रहा है, calculate the electric field at the midpoint between the charges, दोनों charges के बिल्कुल बीचों बीच में, तो बिल्कुल बीचों बीच तो यह होगा, 0.1 meter का आधागर होगे, तो जल्ले से बताओ, 0.1 का आधागर होगा, तो 0.05 आ जाएगा, अगर मैं 0.1 का भी half करता हूँ, तो तरीका यह है, इस तरह सा half होथा, 1 upon 20, 1 upon 20, 1 upon 20, 1 upon 2 meter की distance पर है, यह भी 0.05 meter की distance पर है, कि यहां तक बात okay है, यहां तक बात okay है, ठीक है, आप से गहरा भाई जिरा intensity of electric field बताओ, तो let us suppose कि यह p point है, ठीक है, तो आपको intensity of electric field बतानी है, तो q1 charged है, क्योंकि यह positive nature का है, तो इस से intensity of electric field होगी इधर को, यह होगा e1, similarly q2 जो है, यह यह भी positive है, तो इसकी वरी से intensity of electric field आएगा इधर को, तो net field निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आपको net field, क्योंकि कोशन नहीं इस तरह का तो बताएंगे, net field at point o, o point क्या है, तो यहां पर o point मत को, p point को, क्योंकि p point को आपने midi कह रखा, at point p, p point पर net field ही कितना होगा, ज चलदी से बताएं, net field, net field बताने के लिए एक काम कर लो, आप net field direct मत बताओ, आप पहले यह बताओ कि q1 charge ने कितना field produce किया है, उसके direction कितर को है, similarly q2 charge का field ही कितना हो, उसके direction कितर को है, यह तब करते हैं, जब आप बहुत expert हो जाते हो, तो अभी मत कहो, आप यह कहो, field due to q1, q q1 की बज़े से field, तो इसको आप e1 कह दो, 1 upon 4 pi epsilon 0, charge, charge की value कितनी है, 0.2 kulam upon distance का square, distance कितना 0.05, इसका square, ठीक है भाई, अब इसके direction कितर को है, इसका जो field हो इदर को आएगा, तो इसको distance को, direction को भी कैसे दिखाओगे, बताओ आप जल्ली से effort, आप एक काम कर लो, आपने इस a से o की तरफ को, o आपने मान रखा गई, यार बार बार o निकल दा, o नहीं है midpoint, आपने midpoint यहाँ पर p कह रखा, तो जो direction निकल कर आएगी, field की q1 की वज़े से positive है, तो यहाँ पर किदर को आएगा, field इदर को आएगा, along ap, तो आप इसको कह सकते हो, along ap, ap के along force निकल कर आए minus 2, तो यहाँ का 25 इंटू 10 की पावर minus के 4, point रटा देंगे, यहाँ पर 10 से multiply कर देंगे, और देखो solution किस तरह से होगा इसका, एक 0 से power कम हो जाएगी, 8 रह जाएगी, और 10 की पावर minus का 4 उपर जाकर, plus का हो जाएगा, तो 8 पहले से plus में ती 4 और चलियाएगी, तो 8, 4, 12 हो हुआ, ठीक है भई, इसको और थोड़ा solve कर लेते हैं, 9, 2, 18, 25 से divide मत करो, आप एक काम करो, 10 की पावर 12 है तो यहाँ से 2, 0 ले लो, 10 की पावर 10 रह जाएगा, और नीचे 25 चलि रहा है, तो 25 से सो जो है, 4 बार चलियाएगा, ठार चोग बहतर होते हैं, तो 72 इंटू 10 की पा का, और न्यूटन पर कुलाम का electric field आया है, यह E1, E1 की value आपको पता चल गई, direction क्या है, इसकी along AP, A से P की तरफ को, मतलब इस तरफ को यह field निकल कर आया, जिस तरह से आपने इसका देखा है, इसी तदीके से आप इसका field दखोगे, field of Q2, Q2 का field निका लो तो इसको को आप E2 1 upon 4 pi epsilon node, charge लो इसका, Q2 और distance लो, distance कितनी है, 0.05, इसको 0.05 ना कह करके, आप ही यह कह सकते हो, 5 into 10 की power minus 2, क्योंकि calculation थोड़ी आसान हो जाती है, इसका square, value पुट कर दो, यह है 9 into 10 की power 9, बिल्कु सही, Q2 की value कितनी है, 0.4, और यह हो जाएगा 25 into 10 की power minus के 4, ठीक है, 0.4, जब थोड़ा और solve कर लेते हैं, point रटाएंगे, नीचे 10 हो जाएगा, सही करके लिख देते हैं इसको, सही करके देखो, सही करके कुछ इस तरहा से 9 की 4 समल्ट बिलाए करेंगें, तो 9.36 तो यह हो जाएगा, 25 नीचे ऐसे ही चल रहा है, यह 10 की power minus का 3 बचेगा, उबर बेंदर को भेज दो, 0 और 100 ऐसी रहने दो, 25 से 4 बार कर जाएगा, 25 चो का सो, ओ, 36 दुनी कितने होते हैं, 36 दुनी, 72, 32 का डबल कर दो, 72 का डबल करेंगे, 144, यह फिर आप 36 की 4 से मल्टिपिलाए कर दो, 4 ते बारा है, 120 ही होगे, 6 चोबिस ही होगे, तो 144 हो गए, 72 दुनी, 144, तो वैल्यू आ रही है, 144 इंटू 10 की पावर 10, इसकी डिरेक्शन बताओ, डिरेक्शन कितर को आएगी, E2 वाले फिल्डी की आएगी, B2P, along BP, B से P की तरफ को, अब मुझे एक बात बताओ, किसका फिल्ड जादा आया, B वाले का फिल्ड जादा आया, कितना 144 इंटू 10 की पावर 10, यह था 72 इंटू 10 की पावर 10, तो इधर वाले चार्ज का फिल्ड जादा आया, जब आप नेट फिल्ड निकालने की नहीं जाओगे, तो आप क्या होगे, इस तरह से, नेट फिल्ड, नेट फिल्ड at point P, P point पर, नेट फिल्ड कितना हो जाएगा, तो 144 144 इंटू 10 की पावर 10 में से, माइनस कर दो, क्योंकि 144 लग रहा है इधर को, इंटू 10 की पावर 10, और इधर को लग रहा है, 72 इंटू 10 की पावर 10, तो यह वाला जादा है, इधर वाला कम है, तो जादा वाले में से कम माइनस कर दो, नेट की डिरेक्शन इधर को आ जाएग सही करके लिखेंगे इसको 7.2 इंटू 10 की पावर 11 Newton पर कुलाम इसकी direction किदर को आएगी along क्योंकि ये net field निकल कर आया तो net field की direction तो इधर को आएगी क्योंकि जादा वाला इधर को था कम वाला इधर को था तो जादा मैंसे कम को minus करते तो जादा वाले की direction में net निकल कर आगया along bp along bp ठीक है भई याद रख लेना इसको समझ लेना चाहिए 7.2 इंटू 10 की पावर 11 Newton पर कुलाम अब इसका b part देखो इस question का b part देखो मैं question ले लेता हूँ वापस से इस question का b part थोड़ा छोटा कर दिया कोई दिक्कत नहीं है देखो b part में हमसे कह रहा a point on the line joining q1 and q2 such that it is 0.05 meter away from q2 and 0.15 meter away from q1 मतलब आपको अब field बताना है और एक ऐसी जगह बताना है जहाँ पर एक ऐसी जगह बताना है जहाँ पर distance से कुछ इस तरहां से है मैं इसका orientation बना देता हूँ दूसरे वाले का हमसे कह रहा है कि यह दो charge रखेते हैं आपके पास बिलकुर रखेते हैं इसको आपने a कह दिया इसको आपने b कह दिया कहीं न कहीं p point पहले बीच में था लेकिन अब आपको बीच में नहीं लेना a पर जो charge रखा है उसकी value है point 2 कुलाम तो यह आपके पास q1 है 0.2 कुलाम और जबकि q2 जो है आपके पास वो है point 4 कुलाम ठीक है अब हमसे कह रहा है कि यह पहले point 1 मिटर की distance पर रखे हुए थे एक दूसरे से बिल्कु सही है अब देखो आप से कह रहा है कि अब आपको जो field बतानी है वो ऐसी जगह बतानी है जहां पर जहां पर जो point है जहां पर आपको field चाहिए a point on the line joining q1 and q2 वो q1 और q2 को join करने वाई line पर तो है साथ में वो इस तरह से है such that it is point zero five meter away from q2 तो q2 से कितने distance away है point zero five meter तो यह zero point zero five meter away मैंने p point ले लिया तो p point कहां पर है यहां पर ले लिया तो इस तरह से है कि point zero five meter away आई q2 से और point one five meter आई q1 से q1 से distance नापो यहां तक कि देखो नापो point one meter में point zero five एड़ करोगे तो zero point one में कितने एड़ करेंगे zero five तो जड़ा एड़ करोगे तो point one five नहीं आ जाएगा बिल्कुल आ जाएगा तो हमसे कह रहा है कि p point पर आपको net field बताना है जो की q2 चार्ट से point zero five meter के distance पर है और q1 से point one five meter के distance पर है तो देख लो आप p point जो है वो q1 से point point one five meter के distance पर ही है देख लो by default इतना ही है और q2 से कितनी इडिस्टेंस पर है point zero five meter के distance पर तो यहाँ पर आपसे field पूछाए कि यहाँ पर field बताओ अब मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो field आएगा उसकी direction किधर को आएगी अब जिरा धिहान दो q1 positive charge है इसका field इधर को होगा तो यह q1 का field होगा e1 similarly अगर मैं q2 के field की बात करूँगा तो वो भी उधर की ही तरफ को होगा तो q2 की वज़े से जो field आएगा e2 चुकि यह positive charge है q2 इसका भी field इधर को आएगा तो जो net field होगा वो add हो जाएगा तो आप कहोगे net field net field at point p तो यह e net हो जाएगा और यह जुड़ जाएगा e1 पिलस e2 दोनों का अब e1 की value रखोगे 1 upon 4 pi epsilon note q1 और distance के square q1 से वहां तक के distance कितनी है 0.15 इसका square इसमें add करोगे plus q2 की वज़े से field तो वो कितना हो जाएगा 1 upon 4 pi epsilon note again q2 और distance कितनी है 0.05 इसका square ठीक है तो यहाँ पर यह e net निकाल लाएगा यहाँ से 1 upon 4 pi epsilon note यह common ले लो 1 upon 4 pi epsilon note इसकी value भी हाथ वहाथ पुट करो value पुट करेंगे कितनी value होती है 9 into 10 की power 9 यह column चल रहा है मेरा q1 की value कितनी है 0.1 sorry 0.2 और distance कितना 0.15 को आप यह कह सकतो 15 into 10 की power minus 2 इसका square करेंगे तो 15 का square होता 225 10 की power minus 2 का square होता 10 की power minus का 4 पिलस लग हुआ पिलस लगा देंगे q2 की value कितनी है q2 की value है 0.4 और distance कितनी है जिल्ली से बताओ 0.05 0.05 का मतलब भी यह होता है कितना होगा इसका मतलब 0.05 का मतलब होगा 5 into 10 की power minus का 2 तो 5 का square 25 10 की power minus 2 का मतलब होगा 10 की power minus का 4 इसको solve कर लेते हैं solve कुछ इस तरह सा करेंगे 10 की power minus का 4 common लेके उपर पहुचा देंगे उपर पहुचा देंगे 9 पहले सा था 4 और पहुचा जाएगा तो 9 और 4 हो जाएगे 13 और बाकी जो अंदर की calculation इसको multiply करके add करो value कितनी निकल कर आएगी मैं आपको बता जेता हूँ जो value निकल कर आएगी उस value को मैं यहां direct लिख देता हूँ यह जो value आ रही है यह आ रही है 1.52 1.52 into 10 की power 12 Newton पर कुलाम direction कि दर को आएगी net field इधर की तरफ को आ रहा है इधर को along BP कह सकते हो BP के along B से P की तरफ को तो आप कहोगे along BP hopes हो समझ में आ गया होगा बहुत छोटा सा हिस्स मैं आपको छोड़ा है करने ही के नहीं आप लोग कर ले ना इसको तमीज के साथ तो यह एक अच्छा कोशन था जिसके अंदर आपसे दो चीज़ा पूछी गई थी और दोनों चीज़ा आपने शोक के हिसाब से बता दी उम्मीद करता हूँ समझ में आगे होगा डाउट रहता किसी का तो कोमेंट कर सकते हैं वो भी नहीं रहेगा मैं आपको बता दूँगा थैंक्यू सो मच